So hello my dear students, my dear friends, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आज सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं Indigo के बारे में। जो हमारा चैप्टर होने वाला है वो होने वाला है महात्मा गांधी जी की जीवनी से लिए गए कुछ घटनाओं के विषय में कि किस तरीके से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई और कैसे गांधी जी जो हैं उन्होंने किस प्रकार से जाकर के और किसानों के जीवन को परिवर्तित किया। तो मूलतः चंपारण के जो किसान थे उनके जीवन की घटनाओं से लेकर के इस कहानी को लिया गया है और ये वास्तविक घटनाएं हैं, ये कोई भी काल्पनिक कथा नहीं है। ठीक है गाइस, तो Indigo का मतलब होता है, वैसे मूलतः अगर हम देखें तो Indigo शब्द का तात्पर्य क्या है या Indigo में किसके बारे में पढ़ने वाले हैं हम, तो नील की खेती के बारे में पढ़ने वाले हैं। नील की खेती, ओके। और नील की खेती जो है वह कैसे किसानों के जीवन को प्रभावित कर रही थी, किस प्रकार से नील की खेती के नाम पर किसानों का शोषण किया जा रहा था और कैसे गांधी जी ने जाकर उनकी जान बचाई या उनके जीवन को बचाया। ठीक है, तो इसके बारे में बात करेंगे। लुइस फिशर इसके लिखने वाले हैं। When I first visited Gandhi in 1942, पहली बार जब मैं गांधी जी से मिलने गया 1942 के अंदर, एट his आश्रम इन सेवाग्राम, उनके आश्रम में जो कि सेवाग्राम में बना हुआ था, इन सेंट्रल इंडिया जो कि मध्य भारत में स्थित है। He said, उन्होंने कहा, I will tell you how it happened that I decided to urge the departure of the British. और वह कहते हैं कि मैं तुम्हें बताऊंगा कि किस तरीके से यह घटित हुआ कि मैंने तय किया कि मैं निवेदन करूंगा, मैं आग्रह करूंगा ब्रिटिशर्स से, यानी कि जो भी ब्रिटेन के लोग हैं उनसे आग्रह करूंगा कि वे भारत छोड़कर चले जाएं। It was in 1917, ये 1917 की घटना है। He had gone to the December 1916 annual convention. तो वे दिसंबर 1916 के अंदर जो एक एनुअल यानी कि वार्षिक सम्मेलन होना था वहां पर वे गए थे, of the Indian National Congress Party in Lucknow. और वह सम्मेलन किसका था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी का था लखनऊ के अंदर। There were 2301 delegates, वहां पर 2301 प्रतिनिधि थे, एंड मैनी विजिटर्स, और बहुत सारे लोग मिलने या दर्शक वहां पर आए थे। ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स, और जब ये सारी कार्रवाई चल रही थी, गांधी जी रिकाउंटेड, गांधी गांधी जी ने पुनः याद करते हुए कहा, a peasant came up to me looking like any other peasant in India. एक पीसेंट, पीसेंट का मतलब होता है किसान, एक किसान मेरे पास मिलने के लिए आया था और वह भारत के किसी अन्य किसान की तरह ही दिखता था। Poor and emaciated and said I am Rajkumar Shukla. वह बहुत ही गरीब था और बहुत ही दुबला पतला था और उसने कहा मैं राजकुमार शुक्ला हूं, अपना परिचय दिया कि मेरा नाम राजकुमार शुक्ला है। I am from Champaran, मैं चंपारण से आया हूं। I want you to come to my district, और मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मेरे जिले में, मेरे डिस्ट्रिक्ट में चलें। Gandhi had never heard of the place, Gandhi ji ने इस जगह के बारे में कभी नहीं सुना था। It was in the Foot hills of towering Himalayas, वह हिमालय के तलहटी में बने हुए गांवों में से, तराई में बने हुए गांवों में से एक था। Near the kingdom of Nepal, Nepal राज्य के पास में। अंडर एन एंशियंट अरेंजमेंट, जहां पर बहुत ही पुराना या बहुत ही प्राचीन समय का अरेंजमेंट यानी व्यवस्थाएं बनी हुई थी। The Champaran peasants were share croppers. अब शेयर क्रॉपर्स क्या होते हैं, तो बटाईदार बोलते हैं। हम लोग राजस्थान में बोलते हैं कि भाई सीर पे दे रखी है खेती। सीर पे देने का मतलब क्या होता है, जमीन एक आदमी की है लेकिन वो खुद अपनी जमीन पे खेती का काम नहीं करता है, वो किसी अन्य व्यक्ति को अपनी जमीन पर काम करने के लिए अपनी जमीन किराए पर दे देता है, बदले में उससे पैसा ना लेकर के, और जो भी फसल होती है उसका वन थर्ड या हाफ, एक तिहाई भाग लेगा, आधा लेगा, एक चौथाई भाग लेगा, अलग अलग जगह अलग अलग होता है, ठीक है। तो उसे हम कहते हैं शेयर क्रॉपर्स, यानी कि जो किसी और के खेत में जाकर के काम करते हैं और काम करके अपना गुजर बसर करते हैं। Rajkumar Shukla was one of them, और राजकुमार शुक्ला भी उन्हीं में से एक था। He was illiterate, वह पूरी तरीके से अशिक्षित था, बट रिजोल्यूट, वह बहुत ही दृढ़ निश्चयी था। He had come to the Congress session, वह कांग्रेस सेशन में आया था टू कंप्लेन, शिकायत करने के लिए, अबाउट द इनजस्टिस, जो अन्याय उन लोगों के साथ हो रहा था, of the landlord system. Landlord system मतलब होता है जमींदारी प्रथा के अंदर। तो जमींदार तो वह व्यक्ति है जिसके पास बहुत सारी जमीन है, और शेयर क्रॉपर यानी राजकुमार शुक्ला वो है जो उनकी जमीन को किराए पर लेकर उनसे काम करता है, उन पर काम कर रहा है, अपना भरण पोषण कर रहा है, अपना घर चला रहा है। अब यहां पर वो गांधी जी को बताता है कि भाई हमारे साथ बहुत धोखाधड़ी हो रही है, हमारी को हमारा जमींदार जो है वो लूट रहा है, और उसी के अगेंस्ट, उसी के खिलाफ वो गांधी जी से मदद चाहता था। इन बिहार, बिहार में, and somebody had probably said, और शायद किसी ने उसे कह दिया था, स्पीक टू गांधी, जाओ गांधी जी से इस बारे में बात करो। Gandhi told Shukla he had an appointment in Kanpur and was also committed to go to other parts of India. तो जब वे गांधी जी से जाकर शुक्ला जी मिलते हैं, राजकुमार शुक्ला, तो गांधी जी उन्हें कहते हैं कि भाई पहले ही मेरी एक अपॉइंटमेंट है, मिलने की योजना है कानपुर के अंदर, और उसके बाद वो कहते हैं कि भाई मैंने कमिटेड यानी कि मैं वचनबद्ध हूं, मैंने किसी को वचन दे रखा है to go to other parts of India, Bharat के अन्य हिस्सों में भी जाने का। Shukla accompanied him everywhere, Shukla उनके साथ ही सभी जगह पर जाने लगा जहां पर भी गांधी जी जाते थे। Then Gandhi return to his ashram near Ahmedabad, उसके बाद गांधी जी वापस आश्रम लौट आए जो कि अहमदाबाद के पास में ही था। Shukla followed him to the ashram, और शुक्ला भी उनके पीछे पीछे आश्रम चला गया। For weeks he never left Gandhi sight, और कई सप्ताहों तक उन्होंने गांधी जी के सामने से वो नहीं हटे, गांधी जी के सामने बैठे रहे, हमेशा गांधी जी के सामने ही रहते, साथ ही रहते, ताकि उन्हें बार बार याद दिलावे अप्रत्यक्ष रूप से कि भाई साहब आपको हमारे साथ भी चंपारण चलना है। Fix a date he begged, वह याचना करता था, वह प्रार्थना करता था कि एक डेट फिक्स कर दीजिए। Impressed by the share croppers tenacity. तो गांधी जी जो है बहुत ही ज्यादा प्रभावित थे इस शेयर क्रॉपर यानी बटाईदार जो एक किसान है उसकी लगन से, एंड स्टोरी और उसकी कहानी से। गांधी सेड, गांधी जी ने कहा, I have to be in Calcutta on such and such a date, मतलब मैं फलाना फलाना तारीख को मैं कलकत्ता आ रहा हूं। Come and meet me and take me from there, तुम वहां आना, मुझसे मिलना और मुझे वहां से ले चलना। मंथ्स पास्ट, कई महीने बीत गए। Shukla was sitting on his haunches at appointment, यानी कि वह उकड़ू होकर के वह बस बैठा हुआ ही था कि भैया मुझे उनसे मिलना ही है। एट द अपॉइंटेड स्पॉट, जो तय किया गया था स्पॉट वहां पर कलकत्ता के अंदर। व्हेन गांधी अराइव्ड, जब गांधी जी आए, he waited till Gandhi was free, उन्होंने इंतजार किया जब तक गांधी जी बाकी लोगों से या बाकी कामों से फ्री ना हो जाए। Then the two of them boarded a train for the city of Patna, फिर वे दोनों एक ट्रेन में चढ़ गए जो कि पटना जाती थी इन बिहार, बिहार में। There Shukla led him to the house of a lawyer name Rajendra Prasad, और वहां से वे उन्हें शुक्ला जी जो है वो गांधी जी को कहां ले गए, एक लॉयर, एक वकील के घर ले गए जिनका नाम था Rajendra Prasad, who later become president of the Congress party and of India, जो बाद में क्या बने थे, प्रेसिडेंट बने थे, जो अध्यक्ष बने थे किसके, तो, अ, कांग्रेस पार्टी के भी बने थे और हमारे प्रेसिडेंट भी बने थे, हमारे राष्ट्रपति भी बने थे। Rajendra Prasad was out of town, उस समय राजेंद्र प्रसाद जो है वो टाउन से बाहर गए हुए थे। But the servants knew Shukla was a poor yeoman. Yeoman किसे कहा जाता है, तो भूतकाल में ब्रिटेन में छोटा कृषक जो अपनी स्वयं की भूमि पर काम करता था तो उसे योमैन कहा जाता था। तो जितने भी घर के नौकर थे वे सभी राजकुमार शुक्ला को जानते थे कि भाई ये आदमी है हु पेस्टर्ड, जो कि एक ही बात को बार बार पूछ के परेशान करता है, देयर मास्टर, उनके मास्टर की, उनके मालिक की, और मालिक कौन है, राजेंद्र प्रसाद है। To help the indigo share croppers, कि वे Indigo की शेयर क्रॉपिंग करने वालों की सहायता करें। So they let him stay on the grounds, तो उन्होंने उसे जमीन पर बैठने दिया, विद हिज कंपेनियन, उनके साथी के साथ में। और राजकुमार शुक्ला के यहाँ साथी कौन थे, गांधी जी स्वयं थे। Whom they took to be another peasant, जिसे वे दूसरा किसान जान रहे थे या मान रहे थे। तो वे लोग गांधी जी को बाय फेस नहीं जानते थे। उन्हें लगा यार कि ठीक है यार, ये राजकुमार शुक्ला आता है बार बार हमारे राजेंद्र प्रसाद जी को परेशान करता है, एक ही बात को दस बार पूछेगा और दुखी करता है कुल मिला के ये। तो उन्होंने, उन्हें लगा कि ठीक है भाई इनके साथ ये एक और किसान आया होगा आज, तो ठीक है जमीन पे बैठ जाओ। तो उन्हें जमीन पर बिठाए रखा जाता है। But Gandhi was not permitted to draw water from the well lest some drops from his bucket polluted the entire source. और वहां पर गांधी जी जो है उन्हें अलाउ नहीं किया गया, उन्हें अनुमति नहीं दी गई कि वो कुएं से पानी निकाल सके, क्योंकि अगर एक आध बूंद भी अगर पानी की वापस अगर कुएं में गिर जाएगी तो पूरा का पूरा सोर्स, पूरा का पूरा जल का स्रोत जो है वो खराब हो जाएगा। मतलब यहां पर गांधी जी बताते हैं कि राजेंद्र प्रसाद के घर में भी छुआछूत वाली स्थिति बनी हुई थी।
How did they know that he was not a an untouchable? वो कैसे जान सकते थे कि वह गांधी जी एक अछूत नहीं है? यानी कि वो मान रहे थे कि गांधी जी भी कोई गरीब किसान ही होंगे और किसी ऐसी जाति से बिलोंग करते होंगे जो कि अछूत जाति मानी जाती है, जहां क्योंकि उस समय में छुआछूत बहुत ज्यादा थी भारत में। Gandhi decided to go to Muzaffarpur which was en route to Champaran. तो गांधी जी ने तय किया कि पहले वो मुजफ्फरपुर जाएंगे जो कि चंपारण के रास्ते में ही है, to obtain more complete information about conditions than Shukla was capable of imparting, ताकि वो ज्यादा जानकारी हासिल कर सकें, ज्यादा जानकारी ले सके परिस्थितियों के बारे में, क्योंकि शुक्ला जो है वह इतनी ज्यादा जानकारी देने में समर्थ नहीं था, तो अन्य व्यक्ति से वह जानकारी लेना चाह रहे थे। He accordingly sent a telegram to Professor J B Kripalani, और इसी के अंतर्गत उन्होंने एक टेलीग्राम भेजा प्रोफेसर जे बी कृपलानी को of the Arts College in Muzaffarpur, जो कि प्रोफेसर थे आर्ट्स कॉलेज के अंदर मुजफ्फरपुर में, whom he had seen at Tagore's Shanti Niketan school. वे जिनकी बात हम कर रहे हैं जे बी कृपलानी जी, उनसे गांधी जी पहले ही मिल चुके थे जो रविंद्रनाथ टैगोर थे उनके शांति निकेतन स्कूल के अंदर, यानी पहले से ही परिचय था, पूर्व परिचित थे उनके। The train arrived at midnight, मध्यरात्रि यानी 12 बजे, है ना, 12 एम को ट्रेन वहां पहुंची। 15 अप्रैल 1917 की बात है। Kripalani was waiting at the station with a large body of student. Kripalani जो है वे गांधी जी का इंतजार कर रहे थे रेलवे स्टेशन पे बैठकर, उनके साथ बहुत बड़ी तादाद में विद्यार्थी आए थे। Gandhi stayed there for 2 days in the home of Professor Malkani, और गांधी जी वहां पर 2 दिनों तक रहे प्रोफेसर मलकानी के घर में। तो, तो, अ, टेलीग्राम किसको भेजा था? प्रोफेसर जे बी कृपलानी जी को। नाम में कंफ्यूज मत होना। टेलीग्राम भेजा था कृपलानी जी को कि भाई मुझे लेने आ जाना, लेकिन स्टे कर रहे हैं किसके घर में रह रहे हैं, तो प्रोफेसर मलकानी के घर में रह रहे हैं, a teacher in a government school, जो कि एक गवर्नमेंट स्कूल में टीचर है। अब देखो यहां पर एक स्थिति बनती है, क्या स्थिति बन रही है कि गांधी जी जिन्हें सरकार अपना दुश्मन मानती है, शत्रु मानती है, ठीक है, और गांधी जी रह किसके घर में रहे हैं, उस व्यक्ति के जो खुद ही एक गवर्नमेंट स्कूल में टीचर है। तो ऐसा भी स्थितियां हम लोगों ने देखी है हमारे इतिहास के अंदर कि जहां पर सरकार के लिए काम करने वाले लोग भी जो क्रांतिकारी थे या ऐसे जो लोग थे जो सरकार के विरुद्ध काम कर रहे थे, उनका साथ दे रहे थे, तभी भारत को स्वतंत्रता मिल पाई। It was an extraordinary thing in those days, ये एक असाधारण बात थी, असामान्य बात थी उन दिनों में। गांधी कमेंटेड, गांधी जी इस बात पर टिप्पणी करते हैं, for a government professor to harbour a man like me, कि गवर्नमेंट प्रोफेसर जो है वह आश्रय या शरण दे रहा है मेरे जैसे एक व्यक्ति को। In smaller localities the Indians were afraid to show sympathy for advocates of home rule.
तो छोटी जो जगह होती थी, छोटी बस्तियां जो होती थी, छोटे शहर, छोटे गांव, छोटे कस्बे जो होते थे, उनमें इंडियंस जो है वो हमेशा से डरते थे कि वो किसी भी तरीके की सहानुभूति या संवेदना नहीं दिखाते थे दिखाते थे ऐसे लोगों के प्रति जो कि पक्ष लेते थे होम रूल का। होम रूल यानी स्वशासन, यानी कि हमें अकेला छोड़ दो, भारत छोड़ के चले जाओ, हमें अपना शासन स्वयं से करना है। जो लोग इस विचारधारा को मानते थे या इस विचारधारा का पक्ष लेते थे, कोई भी व्यक्ति उनके प्रति सहानुभूति नहीं दिखाना चाहता था, क्योंकि इसका सीधा सीधा मतलब था अंग्रेजों के निशाने पर आ जाना। The news of Gandhi's advent and of the nature of his mission spread quickly through Muzaffarpur and to Champaran. तो जैसे ही ये खबर, जैसे ही ये न्यूज कि गांधी जी जो है वो आ गए हैं एंड उनके जो मिशन होते थे वो उनकी मूल प्रवृत्ति कैसी होती थी, तो अंग्रेजों के खिलाफ ही वो मिशन करते थे, वो तेजी से पूरे मुजफ्फरपुर में फैल गए और साथ ही साथ चंपारण तक भी फैल गए। Sharecroppers from Champaran begin arriving on foot और by conveyance to see their champion. और शेयर क्रॉपर्स जो थे वो लगातार उन्होंने मुजफ्फरपुर में आना शुरू कर दिया। जिनके पास कोई साधन था साधन से आते थे, नहीं तो पैदल ही आते थे, ठीक है, कि क्योंकि वो अपने हीरो को, अपने चैंपियन को, अपने विजेता को, अपने पक्षधर को देखना चाहते थे। मुजफ्फरपुर लॉयर्स कॉल्ड ऑन, मुजफ्फरपुर के जो लॉयर्स हैं उन्हें बुलाया गया। Gandhi ji to brief him, Gandhi ji को संक्षिप्त में सारी जानकारी देने के लिए। They frequently represented peasant groups in court. वे लगातार या अक्सर प्रायः वे पीसेंट्स को, पीसेंट्स का पक्ष ले रहे थे, यानी कि उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे। देखो, मुझे कोर्ट में जाके कोई बात करनी है तो मुझे ऐसे व्यक्ति की जरूरत पड़ेगी जो कानून का जानकार हो। तो यहां पर यही कहा जा रहा है कि ये जो वकील थे ये शेयर क्रॉपर्स की तरफ से केस लड़ते थे। They told him about their cases and reported the size of their fee. और उन्होंने बताया कि भाई हम लोग जो है केस के बारे में सारी जानकारी दे देते हैं किसानों को, और उन्हें ये बता देते हैं कि हमारी कितनी फीस लगेगी, यानी मुकदमा लड़ने में कितनी फीस लेते थे ये बताकर हम भेज देते हैं। गांधी चिडिड द लॉयर्स, और इस बात से गांधी जी बड़े चिड़े हुए थे, मतलब चिढ़ गए थे लॉयर्स से, for collecting big fee from sharecroppers, कि वो बड़ी बड़ी फीस ले रहे थे मुकदमा लड़ने की इन गरीब किसानों से। He said I have come to the conclusion, उन्होंने कहा कि मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं that we should stop going to law courts, कि हमें लॉ कोर्ट्स में जाना बंद कर देना चाहिए। Taking such cases to the courts does does little good, यानी ऐसे केसेस को कोर्ट में ले जाने से कोई भला नहीं होता, कुछ अच्छा नहीं होता, बहुत कम अच्छाई इसमें हमें मिलती है। Where the peasants are so crushed, जहां पर किसान जो है बहुत ही दबे हुए हैं, कुचले हुए हैं, एंड फियर स्ट्रिकन, और बहुत ही ज्यादा भयभीत हैं। Law courts are useless.
ऐसी कंडीशन में लो कोर्ट जो है वो बिल्कुल ही बेमतलब हो जाते हैं। The real relief for them is to be free from fear. और वास्तविक राहत इन किसानों को तब मिलेगी जब अब हम इन्हें क्या करेंगे, जब हम इन्हें भयमुक्त कर पाएंगे। यानी कि ये जो भयभीत हो रखे हैं सब लोगों से, इन्हें भयमुक्त करना पहले बहुत ज्यादा जरूरी है। Most of the arable land, arable मतलब कृषि योग्य, जिस पर कृषि का काम किया जा सकता है, जिस पर खेती की जा सकती है, तो ऐसे जो ज्यादातर जो कृषि योग्य क्षेत्र हैं, खेत हैं, in the Champaran district, Champaran district में was divided into large estate, वह बड़े बड़े जागीरों के अंदर बटे हुए थे। ओन्ड बाय इंग्लिशमैन, और ओन्ड का मतलब होता है कि इनके मालिक कौन थे, और इनके मालिक थे अंग्रेज, ठीक है। And worked by Indian tenants, और हिंदुस्तानी किराएदार इनके खेतों में, और हिंदुस्तानी किराएदारों के द्वारा उसमें काम किया जाता था। The chief commercial crop was indigo, और सबसे प्रमुख या मुख्य जो व्यावसायिक फसल थी वो Indigo थी, ठीक है। Indigo मतलब नील की खेती। नील एक तरीके का नीला रंग प्रोड्यूस करने के लिए है नील की खेती। नील का इस्तेमाल कपड़े रंगने के लिए भी किया जाता था, दीवार वगैरह पोतने के लिए भी किया जाता था। इन सारी चीजों में नीले रंग का अत्यधिक प्रयोग किया जाता था। The landlords compelled all tenants to plant three twenties, ठीक है, थ्री ट्वेंटीज का मतलब हो गया तीन बटा बीस भाग के अंदर उन्हें नील की खेती करने के लिए लैंडलॉर्ड जो है वो विवश करते थे, मजबूर करते थे। और 15% of their holdings with indigo and surrender the entire indigo harvest as rent. और वे कहते थे कि भाई जितनी भी Indigo की फसल होगी वो तुम्हें क्या करनी होगी, हमें किराए के रूप में देनी होगी। तो या तो खेत का जितना भाग है उसमें से बीस बटा तीन भाग जो है वो आपको उसमें Indigo उगानी है और सारा हमें देना है किराए के तौर पर, या फिर 15% जो आपका खेत है उसके अंदर आपको Indigo उगाना है और उगा करके पूरा हमें देना है किराए के तौर पर। This was done by long term contract, और ये लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार किया जाता था, यानी कि साल, दो साल, पांच साल नहीं, 20 साल, 25 साल, 30 साल, 50 साल, ऐसे में उन लोगों को शेयर क्रॉपिंग के लिए खेत दिए जाते थे। प्रेजेंटली वर्तमान समय में the landlords learn that Germany had developed synthetic indigo, और वर्तमान समय में यह हुआ था कि भैया लैंडलॉर्ड्स को पता चल गया था कि जर्मनी ने विकसित कर लिया है सिंथेटिक Indigo. सिंथेटिक मतलब कुछ केमिकल्स मिला करके ही वो Indigo बना लेते थे, जिसकी वजह से क्या हुआ, अंतरराष्ट्रीय जो बाजार था उसके अंदर Indigo की जो कीमत थी वो बहुत ही ज्यादा कम हो गई थी। They thereupon obtain agreement for the sharecroppers to pay them compensation for being released from the 15% arrangement. अब वो क्या कर रहे थे, वो कह रहे थे कि भैया अगर आप ये 15% वाले अरेंजमेंट से अगर मुक्त होना चाहते हो तो तुम्हें हमें पैसा देना होगा, कंपनसेशन देना होगा, क्षतिपूर्ति देनी होगी। मतलब पंद्रह परसेंट वाला जो मामला है, अब उसको ध्यान से एक बार समझो कि पूरा मुद्दा क्या है। पहले क्या है, वो पंद्रह परसेंट पे Indigo उगवा रहे थे, सारा का सारा Indigo खुद ले रहे थे, उसे इंटरनेशनल मार्केट में बेच रहे थे, वहां से अच्छा खासा पैसा आ रहा था। अब उन्हें पता चला कि जर्मनी ने सिंथेटिक यानी केमिकल्स मिला करके ही Indigo बनाना शुरू कर दिया है और वो उसको धड़ल्ले से मार्केट में बेच रहा है, जिसकी वजह से Indigo की प्राइस कम हो गई। अब ये बात गरीब किसानों को नहीं पता, तो ये गरीब किसानों को क्या बोल रहे हैं कि यार हम तुम्हें ना इस फिफ्टीन परसेंट वाले अरेंजमेंट से मुक्त कर देंगे, तुम हमें पैसा दो, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि अब जब किसानों के पास Indigo रह जाएगा तो किसान उस Indigo को इंटरनेशनल मार्केट में बेच ही नहीं पाएंगे, क्योंकि वहां पर तो आवश्यकता ही नहीं है, वो तो मार्केट ही क्रैश हो गया, वहां पर तो लोगों को जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जर्मनी सारी Indigo की जो खपत है उसको अकेला ही दे रहा है। तो इस तरीके से उनको डबल तरीके से फंसाया गया किसानों को। The share cropping arrangement was एक सम टू द पीसेंट्स. तो ये शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट जो था ये परेशानियों से भरा हुआ था उन किसानों के लिए। And many signed willingly, those who resisted engaged lawyers. तो बहुत सारे लोगों ने जानबूझकर या सोच समझकर साइन कर दिया था उन पेपर पे, बहुत सारे लोगों ने विरोध किया और उन्होंने फिर लॉयर्स का अरेंजमेंट किया। द लैंडलॉर्ड्स हायर्ड ठग्स, और लैंडलॉर्ड्स ने ठग यानी अपराधी किस्म के लोग जो हैं उनको हायर किया। Meanwhile the information about synthetic indigo reach the illiterate peasant, और इसी दौरान जो जानकारी थी सिंथेटिक Indigo के बारे में वो भी बेचारे गरीब और अनपढ़ किसानों तक पहुंच गई। Who had signed, जो साइन कर चुके थे। They wanted their money back, और उन्हें उनका पैसा वापस चाहिए था। मतलब कुल मिला के धोखा धोखाधड़ी हो गई यहां पर किसानों के साथ। At this point Gandhi arrived in Champaran, और इसी समय पर गांधी जी चंपारण आ पहुंचे थे। He began by trying to get the facts, उन्होंने शुरुआत की पहले तथ्यों को पता लगाने से। First he visited the secretary of British Landlords Association, सबसे पहले वो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड यानी कि जमींदारों के एसोसिएशन पर पहुंचे। The secretary told him that they could not give no information to an outsider. Gandhi answered that he was no outsider. और सेक्रेटरी वहां पर जो था, सचिव जो था, उसने गांधी जी को कहा कि वह किसी भी बाहरी व्यक्ति को कोई जानकारी नहीं दे सकता। और गांधी जी ने कहा कि यार मैं कोई बाहरी व्यक्ति थोड़ी हूं, मैं भारत का निवासी हूं, मैं भारत में ही हूं, बाहरी तो तुम लोग हो <laughs> मुझे क्या बाहरी कह रहे हो भाई, मुझे कैसे आउटसाइडर कह सकते हो, मैं तो इंडिया का रहने वाला हूं, इंडियन हूं और इंडिया में ही हूं, तुम लोग बाहर से आए हो, बाहरी तो तुम होगे, मैं कैसे बाहरी होऊंगा। Next Gandhi called on the British official commissioner of the Tirhut division in which the Champaran district lay. तो अगला ही पण अगले ही क्षण गांधी जी को बुलाया गया मिलने के लिए। ब्रिटिश ऑफिसर कमिश्नर ने तिरहुत डिवीजन के जो थे, और तिरहुत में ही चंपारण डिस्ट्रिक्ट पड़ता था। The commissioner जो आयुक्त थे, Gandhi reports proceeded to bully me and advised me forthwith to leave Tirhut. तो गांधी जी बताते हैं कि भाई आगे बढ़ करके क्योंकि उन्होंने मुझे डराया, धमकाया और मुझे सलाह दी कि तुरंत प्रभाव से बिना देरी के मुझे तिरहुत डिस्ट्रिक्ट छोड़कर चले जाना चाहिए। Gandhi did not leave, Gandhi ji नहीं गए। Instead he proceeded to Motihari, उसके बजाय वे मोतिहारी, जो कि इसी तिरहुत डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता था, गांधी जी जो है मोतिहारी चले गए। द कैपिटल ऑफ चंपारण, जो चंपारण का कैपिटल था। कैपिटल का मतलब क्या हो गया कि एक तरीके से चंपारण जो है उसका मुख्य स्थान था, ठीक है। सेवरल लॉयर्स अकम्पेन्ड हिम, बहुत सारे लॉयर्स, वकील भी उनके साथ गए। At the railway station a vast multitude greeted Gandhi, और रेलवे स्टेशन पर बहुत बड़ी भीड़ ने गांधी जी का स्वागत किया। He went to a house, वे एक घर में गए, यूजिंग इट एज हेडक्वार्टर्स, और उसे अपने मुख्यालय के तौर पर इस्तेमाल करने लगे। कंटिन्यूड हिज इन्वेस्टिगेशन, उन्होंने अपनी जांच पड़ताल को लगातार जारी रखा। A report came in that a peasant had been maltreated in a nearby village, और एक रिपोर्ट उनके पास पहुंची कि एक आ, किसान जो है उसके साथ दुर्व्यवहार किया गया है पास ही के एक गांव में। Gandhi decided to go and see, और गांधी जी ने तय किया कि वो वहां जाएंगे, उससे मिलेंगे और उसे देखेंगे। The next morning he started out on the back of an elephant, तो एक एलिफेंट, एक हाथी की पीठ पर बैठकर अगले दिन वो उस गांव की तरफ बढ़ने लगे, जाने लगे, जहां पर किसी किसान के साथ दुर्व्यवहार किया गया था, मारा पीटा गया था। He had not proceeded far, वो ज्यादा दूर नहीं निकले थे। When the police superintendents in his carriage, Gandhi complied, और वे ज्यादा दूर नहीं निकले थे तभी पुलिस सुपरिटेंडेंट का एक वाहक जो है वे कैरिज लेकर के आया और गांधी जी को आज्ञा मानने के लिए विवश किया। The messenger drove Gandhi home, और वह मैसेंजर दूतवाहक जो था, जो संदेश लेकर के आया था, वो गांधी जी को अपनी गाड़ी में बिठाकर वापस घर छोड़ दिया। Where he served him an official notice, जहां पर उसने उसे एक गांधी जी को एक आधिकारिक नोटिस दिया, क्विट चंपारण, के आपको चंपारण छोड़ के जाना होगा तुरंत प्रभाव से, immediately. Gandhi signed a receipt for the notice, और गांधी जी ने एक प्राप्त करने वाली रिसिप्ट को साइन करके दिया, एंड रोट ऑन इट, और उस पर लिख दिया, he would disobey the order, कि वे इस ऑर्डर को नहीं मानेंगे, वे इस आज्ञा का पालन नहीं करेंगे। तो यहां पर गांधी जी का एक स्वभाव हमें देखने को मिलता है कि गांधी जी जो है वो अवज्ञा करना भी जानते थे, आज्ञा का पालन ना करना भी जानते थे, लेकिन विनम्रतापूर्वक। आज्ञा का पालन नहीं करना तो प्यार से कह दो नहीं करना, ठीक है, उस तरीके से। इन कॉन्सिक्वेंस, परिणाम स्वरूप, Gandhi received a summons to appear in court the next day, और इसी के फलस्वरूप, इसी के परिणाम स्वरूप गांधी जी जो है उन्हें एक समन यानी कानूनी आदेश मिला कि उन्हें अगले दिन ही कोर्ट में हाजिर होना होगा, क्योंकि उन्होंने पुलिस सुपरिटेंडेंट की आज्ञा का उल्लंघन किया था।
All night Gandhi remained awake, पूरी रात गांधी जी जगे रहे। He telegraphed Rajendra Prasad to come to Bihar, उन्होंने टेलीग्राफ भेजा राजेंद्र प्रसाद को कि भाई वो बिहार से आए, विद इन्फ्लुएंशियल फ्रेंड, अपने प्रभावशाली दोस्तों के साथ। He sent instruction to ashram, उन्होंने आश्रम में भी निर्देश भेजे। ही वायर कि भाई मैं हो सकता है मैं जेल चला जाऊं तो आश्रम का ध्यान रखना। He wired report to the viceroy, उन्होंने a full report to the viceroy, उन्होंने वाइसरॉय को भी एक पूरी रिपोर्ट बना करके भेजी। Morning found the town of Motihari black with peasants, और अगले दिन सुबह पूरा का पूरा मोतिहारी जो है काले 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 सरों से ढक गया था, क्योंकि सारे किसान वहां पर आ गए थे। They did not know Gandhi's record in South Africa, वे गांधी जी का जो रिकॉर्ड था साउथ अफ्रीका के अंदर के कैसे वो एक शानदार या लाजवाब वकील थे वहां, उन लोगों को इसके बारे में पता नहीं था। They had merely heard that a Mahatma who wanted to help them was in trouble with the authorities. उन्हें बस इतना ही पता था, उन्होंने मात्र इतना ही सुना था कि कोई महात्मा है जो उनकी मदद करना चाहता है, उसे कुछ परेशानी हो रही है, वह कुछ परेशानियों में उलझ गया है अधिकारी लोगों के साथ। Their spontaneous demonstration in thousands around the court house was the beginning of their liberation from fear of the British. और उनका सहज रूप से स्पॉन्टेनियस मतलब तुरंत प्रभाव से उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था हजारों की तादाद में कोर्ट हाउस के चारों ओर, और यही उनकी स्वतंत्रता की पहचान थी या शुरुआत थी, जहां उन्हें ब्रिटिश राज से डर से स्वतंत्रता मिल गई थी। यानी कि अब ये किसान ब्रिटिश राज से डरते नहीं थे, ब्रिटिशर्स से इनका डर, इनके मन में जो डर था ब्रिटिशर्स के प्रति वो खत्म हो गया था, अब इनके मन में कोई डर शेष नहीं रहा था। The officials felt powerless, officials जो हैं वह बहुत ही निस्सहाय, बिल्कुल शक्तिहीन महसूस कर रहे थे। विदाउट गांधी जी कॉपरेशन, जब तक गांधी जी ने उन्हें कॉर्पोरेट नहीं किया, गांधी जी ने सहायता नहीं की। He help them regulate the crowd, उन्होंने गांधी जी ने स्वयं ने अधिकारियों की मदद की, सहायता की कि भाई वो पूरा का पूरा जो भीड़ है उसे नियंत्रित कर सके। He was polite and friendly, Gandhi ji पूरे समय बहुत ही विनम्र बने रहे, मित्रतापूर्ण व्यवहार रखा। He was giving them concrete proof that their might hitherto dreaded and unquestioned could be challenged by Indians, और वे उन्हें बहुत ही ठोस सबूत दे रहे थे कि उनकी शक्ति और अब तक जो भी डराने वाली चीजें थी और अनक्वेश्चन्ड यानी कि जो विरोध विहीन ऐसी जो ताकतें हैं, जो ब्रिटिशर्स की जो ताकतें हैं जो कि बहुत ही ठोस है, बहुत ही शक्तिशाली है और उनसे कोई सवाल नहीं पूछ सकता, could be challenged by Indians, उसे यानी कि ये जो शक्ति है और जो शक्ति का दुरुपयोग कर रहे हैं अंग्रेज लोग, इसे चैलेंज किया जा सकता है, इसे चुनौती दी जा सकती है इंडियंस के द्वारा, भारतीयों के द्वारा। द गवर्नमेंट वाज बफल्ड, और ये सारी परिस्थिति देख करके सरकार जो है वो उसका दिमाग खराब हो गया, चकरा गई कि अब इसको कैसे संभालें। द प्रोसिक्यूटर यानी कि जो पक्षकार का वकील था, रिक्वेस्टेड द जज टू पोस्टपोन द ट्रायल, उसने रिक्वेस्ट किया कि भाई हमारे पास गांधी जी के खिलाफ कुछ है ही नहीं, हमने बुला तो लिया लेकिन अब इन पे आरोप क्या लगाएं, इन पे केस क्या बनाएं, इन पे कोई केस बन ही नहीं रहा। तो वह बहुत ही जाकर के रिक्वेस्ट करता है जज से कि भैया जो आज की सुनवाई है, जो ट्रायल है, उसे पोस्टपोन कर दो, आगे स्थगित कर दो, कोई और तारीख दे दो। Apparently the authorities wished to consult their superiors, और स्पष्टतः ये दिखाई दे रहा था कि जो भी अधिकारी लोग थे उनकी इच्छा थी कि वो विचार विमर्श कर सकें अपने सुपीरियर्स से, अपने उच्च अधिकारियों से बात करना चाहते थे कि भाई हमने ऐसा ऐसा कर दिया है, गांधी जी को बुला लिया है, अब समझ में नहीं आ रहा कि इन पे आरोप क्या लगाएं। ठीक है, गांधी प्रोटेस्टेड, और गांधी जी ने अगेंस्ट the delay, तो गांधी जी ने ये जो देरी हो रही थी सुनवाई में उसके खिलाफ उसका विरोध करना शुरू कर दिया। He read a statement pleading guilty, उन्होंने एक स्टेटमेंट पढ़ा जिसमें वह अपना अपराध को स्वीकार कर रहे हैं। He was involved, he told the court के वह लिप्त थे, वे मिले हुए थे। उन्होंने कोर्ट से कहा in a conflict of duties. Conflict of duties का मतलब होता है कि जहां पर दो कर्तव्यों में विरोधाभास हो, यानी एक कर्तव्य उनका भारतीय, अभी बताएंगे, एक और उनका भारतीय होने के नाते कर्तव्य है, और दूसरा कि भाई कोर्ट अगर या पुलिस सुपरिटेंडेंट उन्हें कोई भी आदेश देता है तो उस आदेश का पालन करना होता है, ये भी उनका एक कर्तव्य है। और इन दोनों में विरोधाभास की स्थिति थी। ऑन द वन हैंड, एक तरफ not to set a bad example as a law breaker, कि भाई वो एक बुरा उदाहरण नहीं बनाना चाहते थे कानून तोड़ने वाला बनकर। On the other hand to render the humanitarian and national service, और दूसरी तरफ वे त्याग नहीं सकते थे अपनी मानवीय और राष्ट्रीय सेवा को, for which he had come, जिसके लिए वो आए थे। तो वो कह रहे हैं कि भाई मैं कानून का उल्लंघन भी नहीं करना चाह रहा था, और जो मेरा उत्तरदायित्व है, जो मेरी इच्छा है कि भाई मैं मानवता की और राष्ट्र की सेवा करना चाहता हूं, मैं उसे भी नहीं छोड़ सकता, जिसके लिए मैं यहां पर आया हूं चंपारण में। He disregarded the order to leave, उन्होंने उल्लंघन किया था वहां से चंपारण छोड़ के जाने के ऑर्डर को, not for want of respect, इसलिए नहीं कि भाई वो आ, कोई रेस्पेक्ट चाहते थे, फॉर लॉफुल अथॉरिटी, यानी कि कानून से युक्त अथॉरिटी अधिकारियों से, but in obedience to the higher law of our being, बल्कि वो आज्ञा का पालन करना चाहते थे जो उससे बड़ा लॉ था, कानून था, आर बीइंग, अपने स्वयं के होने का। द वॉइस ऑफ कॉन्शियस, उनकी अंतरात्मा, उनकी विवेक की आवाज। He asked the penalty due, उन्होंने पूछा कि भैया बताइए मेरी क्या पेनल्टी ड्यू है, जो भी उचित दंड है वह उचित दंड आप मुझे दीजिए, मैं उस उचित दंड के लिए तैयार हूं, लेकिन देरी मत कीजिए। तो इस तरीके से उन्होंने बात की वहां पर मजिस्ट्रेट से, जज से बात की। The magistrate announce that he would pronounce sentence after two hours recess. तो यहां पर मजिस्ट्रेट जो है, जज जो है, है ना, न्यायाधीश जो हैं उन्होंने घोषणा की कि भैया वो दंड या फिर जो भी निर्णय है उनका, सेंटेंस का मतलब वैसे होता है सजा सुनाएंगे, है ना, जो भी सजा है वो दो घंटे के रिसेस मध्यांतर के बाद में सुनाएंगे। And asked Gandhi to furnish bail, और गांधी जी से कहा कि भैया आप बेल ले लो फॉर those one twenty minutes, उन 120 मिनट्स के लिए। गांधी रिफ्यूज, गांधी जी ने मना कर दिया कि मुझे कोई बेल नहीं चाहिए। बेल मतलब कि भाई इतनी देर आप कहीं बाहर आ सकते हो जा सकते हो, तो आपको लिखित में हमें जिम्मेदारी गारंटी देनी होगी कि आप कहीं भागोगे नहीं, तो लिख के दे दो। गांधी जी ने मना कर दिया मुझे चाहिए ही नहीं बेल। द जज रिलीज्ड हिम विदाउट बेल, और जज ने गांधी जी को बिना बेल के ही छोड़ दिया। व्हेन द कोर्ट रिकन्वेंटेड, और जब फिर से कोर्ट शुरू हुई रिसेस, दो घंटे के रिसेस के बाद, द जज said he would not deliver the judgment for several days. जज ने कहा कि वह अगले कई दिनों तक जो जजमेंट है, फैसला है, वह नहीं सुना पाएंगे। मीनवाइल, इसी दौरान ही allowed Gandhi to remain at liberty, तब तक उन्होंने गांधी जी को अलाउ कर दिया कि वे स्वतंत्र रूप से रह सकते हैं। Rajendra Prasad, Brijkishore Babu, Maulana Mazharul Haq and several other prominent lawyers had arrived from Bihar. तो राजेंद्र प्रसाद आ गए थे, ब्रिजकिशोर बाबू आ गए थे, मौलाना मजहरुल हक आ गए थे, और भी सारे प्रोमिनेंट का मतलब है जो महत्वपूर्ण या प्रमुख लॉयर्स थे वो बिहार से आ चुके थे। दे कन्फर्ड विथ गांधी, उन्होंने विचार विमर्श किया गांधी जी के साथ। What they would do if he was sentenced to prison, कि वे लोग क्या करेंगे अगर गांधी जी को जेल हो जाती है, तो अगर उन्हें जेल में डाल दिया जाता है तो। गांधी आस्क्ड, गांधी जी ने पूछा, why the senior lawyers reply they had come to advise and help him. जब गांधी जी ने पूछा कि भाई वे लोग क्यों आए हैं, तो सीनियर लॉयर्स ने रिप्लाई दिया कि वे लोग आए हैं उन्हें सलाह देने के लिए और उनकी सहायता करने के लिए। If he went to jail there would be nobody to advise and they would go home. तो अगर वे जेल चले जाते हैं तो उनके पास कोई भी ऐसा नहीं होगा जो उन्हें सलाह दे सके और वे घर चले जाएंगे। तो इस बात पर what about the injustice to the share croppers, Gandhi ji demanded. Gandhi ji ने पूछा, जवाब की मांग की कि अच्छा अगर ठीक है मैं जेल चला गया तो तुम लोग घर लौट जाओगे, तो जिस काम के लिए मैं आया हूं उस काम का क्या होगा? यानी ये जो शेयर क्रॉपर्स हैं इनके साथ जो अन्याय हो रहा है उसके बारे में क्या? द लॉयर्स विड्रू, और ये सुनकर लॉयर्स पीछे हट गए टू कंसल्ट, विचार विमर्श करने के लिए। Rajendra Prasad has recorded the upshot of their consultation. तो राजेंद्र प्रसाद जो है उन्होंने रिकॉर्ड किया, परिणाम बताया कि उसके इन विचार विमर्श का क्या परिणाम निकलेगा। दे थॉट अमंग्स्ट देमसेल्फ, उन्होंने आपस में अपने बीच में विचार किया that Gandhi was totally a stranger and yet he was prepare to go to prison for the sake of the peasants. कि गांधी जी जो हैं वो एक पूरी तरीके से बाहरी व्यक्ति हैं, वो तो बिहार के या चंपारण के रहने वाले नहीं हैं, फिर भी वे जेल जाने के लिए तैयार हैं इन गरीब किसानों के लिए, और हम लोग तो यहीं रहे हैं, और हम ही इन किसानों का साथ नहीं देना चाह रहे, तो एक बाहरी व्यक्ति आकर के इनके लिए जेल जाने को तैयार है और हम इन्हीं के बीच के होकर के भी इनके लिए कुछ करने को तैयार नहीं हैं। If they on the other hand, अगर वे लोग दूसरी तरफ being not only resident of the adjoining district but also those who claim to have served these peasants, और वहां वहीं पर दूसरी तरफ ये बाकी के लॉयर्स हैं जो ना केवल निवासी हैं आसपास के, यानी इस डिस्ट्रिक्ट के आसपास के डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं, साथ ही साथ वो ये भी दावा करते हैं कि वो हमेशा किसानों की सेवा करते हैं या किसानों का साथ देते हैं। शुड गो होम, क्या उन्हें घर चले जाना चाहिए? It would be shameful desertion, ये भागना, पलायन करना या इस मुसीबत को छोड़ करके चले जाना, ये बहुत ही शर्मनाक बात होगी अगर ये ये वकील ऐसा करते हैं तो। ये विचार विमर्श राजेंद्र प्रसाद बाकी सारे के सारे वकीलों के साथ कर रहे हैं। They accordingly went back to Gandhi, और इसी के अनुसार वे वापस गांधी जी के पास जाते हैं। Told him they were ready to follow him into jail, और उन्होंने गांधी जी से कहा कि हम भी तैयार हैं, आप, आप अगर जेल जाओगे तो हम भी आपके पीछे पीछे जेल जाने के लिए तैयार हैं। The battle of Champaran is won, he exclaimed, और इसी के साथ वे कहते हैं कि भैया अगर ऐसा होगा तो हम चंपारण की जो बैटल है, जो युद्ध है चंपारण का, वो हम जीत चुके हैं अगर ऐसा होता है तो। Then he took a piece of paper and divided the group into pairs and put down the order in which each pair was to court arrest. और उसके बाद उन्होंने एक कागज लिया, कागज के छोटे छोटे टुकड़े किए, टुकड़े करके उन्होंने दो दो लोगों का नाम एक एक कागज पे रखा कि डेली दो लोग जाकर के अपने आप को कोर्ट के अंदर गिरफ्तार करवाएंगे। कि भाई जैसे पहले मुझे मैं गिरफ्तार हो गया, फिर उसके बाद दो वकील जाएंगे वो गिरफ्तारी देंगे कि साहब आपने गांधी जी को अरेस्ट किया है, हमें भी अरेस्ट कर लो। फिर दो और जाएंगे, हमें भी अरेस्ट करो, फिर दो और जाएंगे। तो ऐसे दो दो के जोड़े में लोग जाकर के, ये वकील लोग जाकर के खुद को अरेस्ट करवाएंगे, कोर्ट अरेस्ट करवाएंगे अपने आप को। सेवरल डेज लेटर, कई दिनों के बाद, Gandhi received a written communication from the magistrate informing him that the lieutenant governor of province had ordered the case to be dropped. और कई दिनों के बाद गांधी जी को एक लिखित संदेश प्राप्त होता है जज यानी मजिस्ट्रेट के ऑफिस से, जो उन्हें यह बताता है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं इस राज्य के, उन्होंने आदेश दिया है कि भैया इस केस को बंद कर दो, समाप्त कर दो, इस केस में आगे कुछ कार्रवाई नहीं करनी है। सिविल डिसोबीडियंस हैड ट्रम्पेट, और इस तरीके से सविनय अवज्ञा आंदोलन की जीत हुई। The first time in modern India, आधुनिक भारत में पहली बार सिविल डिसोबीडियंस यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन जीता था। Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far, far flung inquiry into the grievances of the farmers. Gandhi ji और बाकी जो लॉयर्स थे वो आगे उन्होंने प्रोसीडिंग को बढ़ाना शुरू कर दिया था, बहुत ही व्यापक तरीके से, बहुत ही बड़े पैमाने पर उन्होंने जांच पड़ताल करना शुरू करी जो भी शिकायतें थी फार्मर्स की। Depositions by about ten thousand person, और उन्होंने डिपोजिशंस लिए थे, बयान लिए थे, साक्ष्य लिए थे लगभग दस हजार किसानों के। वर रिटर्न डाउन, उन्हें लिखा गया, नोट्स मेड, उस पर नोट बनाए गए, टिप्पणियां बनाई गई। ऑन अदर एविडेंसेस, दूसरी गवाही या बयानों पर। डॉक्यूमेंट्स वर कलेक्टेड, जितने भी अभिलेख थे, डॉक्यूमेंट्स थे, उन्हें इकट्ठा किया गया। The whole area throbbed with the activity of the investigators, जितने भी जांच करने वाले लोग थे वो जो भी कार्य कर रहे थे उससे पूरा का पूरा इलाका कांपने लगा था। And the vehement protest of the landlords, और बहुत ही उग्र, बहुत ही तेज तरीके से जितने भी लैंडलॉर्ड्स थे, जितने भी मकान मालिक या जमीन के मालिक थे, उनके खिलाफ प्रदर्शन होने लगे, उनके खिलाफ विरोध होने लगा। इन जून, जून में Gandhi was summoned to Sir Edward Gait, और गांधी जी जो है उन्हें बुलाया गया सर एडवर्ड गेट के द्वारा, द लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो कि बिहार के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। बिफोर ही वेंट, इससे पहले कि वो वहां जाते, ही मेट लीडिंग एसोसिएट, यानी कि जो प्रमुख जितने भी सहयोगी थे उनसे मिले, and again laid detailed plan, और फिर से उन्होंने विस्तृत योजना बनाई for civil disobedience if he should not return, कि भाई अगर मान लो मैं वहां जा तो रहा हूं उनसे मिलने के लिए, अगर मैं लौट कर नहीं आता हूं तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को आगे कैसे चलाना है उसके बारे में पूरा विचार विमर्श किया, पूरी बातचीत की। Gandhi had four protected interviews, यानी कि उनके चार बड़े-बड़े लंबे समय तक चलने वाले इंटरव्यू हुए with lieutenant governor, lieutenant governor के साथ, हु जो कि एज अ रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, अपॉइंटेड एन ऑफिशियल कमीशन, उन्होंने एक आधिकारिक कमीशन, आयोग का गठन किया, उसे नियुक्त किया, ऑफ इंक्वायरी, जो कि सारी जांच पड़ताल करेगा, into the Indigo share croppers situation, के Indigo के शेयर क्रॉपर की सिचुएशन में क्या होगा क्या नहीं होगा, उसके लिए सरकार ने खुद ने ही एक आयोग गठित कर दिया कि ये आयोग जो है जांच पड़ताल पूरी करेगा। The commission consisted of landlords, उस कमीशन में लैंडलॉर्ड्स थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे, and Gandhi as a sole representative of the peasants, और गांधी जी भी उस कमीशन में थे, उस आयोग में थे, एकमात्र वो प्रतिनिधि बने हुए थे किसानों के, यानी कि किसानों की तरफ से बोलने वाला एक ही व्यक्ति था, वो था महात्मा गांधी जी, जो उस आयोग में बैठे थे। Gandhi remained in Champaran for an initial uninterrupted period of seven months. प्रारंभिक समय में गांधी जी चंपारण में निरंतर लगातार सात महीनों तक रहे। And then again for several shorter visits, और उसके बाद थोड़े थोड़े टाइम में विजिट करने आते जाते रहते थे। The visit undertaken casually on the Entreaty of an unlettered peasant in the expectation that it would last a few days. और ये जो विजिट थी, इस काम को उन्होंने बहुत गंभीरता से लिया, क्योंकि वो एक अनपढ़, एक इलिटरेट जो है पीसेंट की बात मानकर, उनका निवेदन मानकर के वहां आए थे। उन्हें लगा था कि दो चार दिनों में काम खत्म हो जाएगा, लेकिन occupied almost a year of Gandhi's life. लेकिन इस घटना ने या इस पूरे के पूरे चंपारण वाले किस्से ने लगभग लगभग गांधी जी के जीवन का एक साल का समय वहां पर उन्हें लगा। चंपारण के अंदर उन्हें लगा मैं जाऊंगा, एक ठीक है यार, एक अनपढ़ किसान कुछ निवेदन कर रहा है, जाऊंगा दो चार दिन में इसकी समस्या का समाधान करके लौट आऊंगा। लेकिन गांधी जी को पहले तो सात महीने लगातार वहां रुकना पड़ा और उसके बाद थोड़े थोड़े टाइम में वो वापस चंपारण आते जाते रहे। इस तरीके से हम देखें तो गांधी जी के जीवन का एक साल का समय इस मुद्दे में लग गया। The official inquiry assembled a crushing mountain of evidence. और ऑफिशियल इंक्वायरी जो हुई उसमें इतने सारे भयंकर तरीके से, कहते हैं ना, पहाड़ को भी चकनाचूर कर देने वाले बहुत सारे एविडेंस, सबूत उसमें मिले अगेंस्ट द बिग प्लांटर्स, जो कि विरोध में थे बिग प्लांटर्स यानी जमींदारों के। And when they saw this they agreed. और जब आयोग ने ये सारे के सारे एविडेंस देखे तो वो इससे सहमत हो गए। इन प्रिंसिपल, सिद्धांतिक तौर पर, to make refunds to the peasants, सैद्धांतिक तौर पर उन्होंने मान लिया कि भाई ठीक है हम पैसा लौटा देंगे, but how much must we pay, लेकिन हमें कितना पैसा देना होगा। दे आस्क्ड गांधी, उन्होंने गांधी जी से पूछा कि भाई पैसा तो हम लौटाने के लिए तैयार है, पर कितना दें, कितना लौटाएं। तो देखो नियम तो ये कहता है, या एक आप कहें ना न्याय तो ये कहता है जितना पैसा लिया है उतना पैसा आप लौटा दो, लेकिन यहां पर ऐसी सिचुएशन थी नहीं। They thought that he would demand repayment of full of the money. उन्हें लगा शेयर क्रॉपर्स को, जो लैंडलॉर्ड्स थे उन्हें लगा कि गांधी जी पूरा पैसा वापस देने के लिए कहेंगे, which they had illegally and deceitfully extorted from the share croppers, जो उन्होंने गैरकानूनी तरीके से और धोखाधड़ी करके उन शेयर क्रॉपर्स से लिया है। He asked only fifteen percent, fifty percent, लेकिन गांधी जी ने केवल पचास परसेंट, आधा ही पैसा मांगा। देयर ही सीम्ड एडमेंट, और यहां पर वे बहुत ही अड़िग, मतलब जिद्दी हो गए कि भाई पचास परसेंट तो ले देना ही पड़ेगा। Writes reverend J G Hawes, तो रिवरेंड जे जी हॉज जो है वे लिखते हैं, अ ब्रिटिश मिशनरी, जो कि एक ब्रिटिश मिशनरी है इन चंपारण, जो चंपारण में रहते थे, who observe the entire episode at close range, जिसने इस पूरी घटना को बहुत ही नजदीक से, करीब से देखा था। Thinking probably that he would not give way, और उन्हें लग रहा था कि गांधी जी इस बात पर समर्पण नहीं करेंगे, यानी इस बात पर कोई भी बहसबाजी नहीं होगी। वो कह रहे हैं, गांधी जी कह रहे हैं फिफ्टी परसेंट देना पड़ेगा, मतलब फिफ्टी परसेंट तो देना ही पड़ेगा। The representative of the planters, Offer to refund the extent of 25%, और जो भी रिप्रेजेंटेटिव थे, जो भी प्रतिनिधि थे प्लांटर्स के, वो चाहते थे कि मुद्दा फंस जाए, मुद्दा अटक जाए, इसलिए उन्होंने कहा कि भाई हम तो 25% तक की सीमा का दे सकते हैं, मतलब 25% तो हम दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं देंगे। And to his amazement Mister Gandhi took him at his word. और और आश्चर्य की बात है कि गांधी जी जो हैं उन्होंने 25% के लिए भी हामी भर दी। Thus breaking the deadlock. Deadlock मतलब ऐसी स्थिति हो जाती है जहां पर दो व्यक्ति एक ही बात पर जिद पकड़ लें, कि जहां पर गांधी जी कहे मैं तो 50 ही लूंगा, लैंडलॉर्ड कहे हम तो 25 ही देंगे, तो ये डेडलॉक की सिचुएशन होगी। अब इसका कोई समाधान नहीं निकलेगा। गांधी जी चाहते थे कि इसका समाधान निकलना चाहिए, है ना। तो जैसे ही शेयर क्रॉपर्स ने कहा, इन्होंने कहा, लैंडलॉर्ड्स ने कहा कि हम तो 25% देंगे, गांधी जी मान गए तुम 25 ही दो, क्योंकि यहां पर बात पैसों की है ही नहीं। This settlement was adopted unanimously by the commission, और इस समझौते को मान लिया गया, स्वीकार कर लिया गया बिना किसी विरोध के आयोग के भी द्वारा। गांधी एक्सप्लेन, और अब गांधी जी यहां बताते हैं कि 25% में मैं क्यों माना, that the amount of the refund was less important, कि जो पैसा मिलने वाला था रिफंड में वह कम महत्वपूर्ण था, देन द फैक्ट, इसके बजाय इस तथ्य के that landlords had been obliged, के लैंडलॉर्ड जो है उन्हें मजबूर किया गया था टू सरेंडर, आत्मसमर्पण करने के लिए, पार्ट ऑफ द मनी, कि भाई उन्हें अपना कुछ पैसा देना हो, with it part of their prestige, और इसी के साथ उनका कुछ सम्मान प्रतिष्ठा का भाग भी मिला था। अब यहां पर एक बात को समझो, गांधी जी चाहते थे कि भैया लैंडलॉर्ड जो है वो इस बात को स्वीकार करें, माने कि हम लोगों ने किसानों के साथ गलत किया है, किसानों के साथ हमने बुरा किया है। तो गांधी जी क्या है, पैसा लेने नहीं गए थे, वो पैसों के पीछे नहीं थे, वो थे कि भाई ये आज पहली बार भारत में ऐसा हो रहा है कि भाई लैंडलॉर्ड्स, अंग्रेज लोग जो है मान रहे हैं कि हाँ हमने किसानों के साथ गलत किया है और इसलिए हम ये पैसा लौटा रहे हैं। तो केवल पैसा ही नहीं आया 25%, उसके साथ उनकी वो जो प्रतिष्ठा थी ना, हम हमेशा सही हैं, हम जो करें चाहे कर सकते हैं, वो प्रतिष्ठा का भाग भी गांधी जी लाए थे। Therefore as far as the peasants were concerned, और जैसा कि पीसेंट के बारे में जो चिंता थी उनकी, the planters had behaved as lords, तो प्लांटर्स जो हैं वे हमेशा उच्च स्तरीय व्यक्ति, लॉर्ड यानी भगवान की तरह या मालिकों की तरह व्यवहार करते थे, अबव द लॉ, और वो अपने आप को कानून से भी ऊपर मानते थे। Now the peasants saw that he had rights, अब पीसेंट्स ये देख चुके थे कि उनके भी अधिकार हैं, एंड डिफेंडर्स, और उनकी रक्षा करने वाले भी हैं। ही लर्न्ड करेज, अब वह साहसी बनना जान चुके थे, सीख चुके थे। इवेंट्स जस्टिफाई गांधीज पोजीशन, और ये घटनाएं जो हैं उन्होंने गांधी जी की स्थिति को जस्टिफाई कर दिया था, उचित ठहराया था। Within a few years the British planters abandoned their estates, और कुछ ही सालों में ब्रिटिश प्लांटर्स जो हैं उन्होंने खाली छोड़ दिया था, त्याग दिया था अपने बड़े-बड़े एस्टेट्स को जिनमें बड़ी-बड़ी जमीनें थी। Which reverted to the peasants, जो कि मूल मालिक जो थे, जमीनों के उन किसानों को लौटा दिया गया था। Indigo शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर्ड और Indigo की जो शेयर क्रॉपिंग थी वह पूरी तरीके से समाप्त हो चुकी थी। Gandhi never contented himself with large political और इकोनॉमिक सॉल्यूशंस। गांधी जी कभी भी स्वयं संतुष्ट नहीं होते थे अपने आप में, कभी भी अगर बड़ी पॉलिटिकल या इकोनॉमिक, बड़ी राजनीतिक या आर्थिक समाधानों से। He saw the cultural, culture and social backwardness. उन्होंने देखा कि यहाँ पर सांस्कृतिक और सामाजिक बहुत ज्यादा पिछड़ापन है इन द चंपारण विलेजेस, चंपारण के गांवों में, and wanted to do something about it immediately, और तत्काल इसके बारे में वो कुछ करना चाहते थे। ही अपील्ड फॉर टीचर, उन्होंने निवेदन किया, प्रार्थना की शिक्षकों से। महादेव देसाई एंड नरहारी पारिक, तो यहाँ पर दो लोग हैं, दो टीचर्स हैं, two young man who had just joined Gandhi as disciples, जिन्होंने अभी अभी गांधी जी को ज्वाइन किया था शिष्य के तौर पर। पहले कौन थे? महादेव देसाई और दूसरे नरहारी पारिक जो थे, एंड their wives, और उनकी पत्नियां, वॉलंटियर्ड, उन्होंने आगे से पेशकश की फॉर द वर्क, कि वे काम करेंगे, यानी चंपारण के गांव में जाकर के लोगों में सांस्कृतिक और, अ, सामाजिक चेतना जागृत करेंगे, यानी उन्हें पढ़ाएंगे, लिखाएंगे, समझदार बनाएंगे। Several more came from Bombay, Poona and other district, distant part of the land, यानी इंडिया के दूरस्थ इलाकों से, बॉम्बे से, पूना से बहुत सारे ऐसे लोग आए। देवदास, अब देवदास जो है गांधी जी के जो सबसे छोटे बेटे थे, अराइव्ड फ्रॉम द आश्रम, वे भी आश्रम से लौट आ चुके थे यहाँ पर चंपारण में। सो डिड मिसेस गांधी, और इसी तरीके से कस्तूरबा बाई गांधी जो है गांधी जी की पत्नी, वो भी आ गए थे। प्राइमरी स्कूल्स वर ओपन्ड, यानी कि मूलभूत या प्रारंभिक शिक्षा के लिए स्कूल खोले गए इन सिक्स विलेजेस, छह गांवों में। Kasturbai taught the ashram rules on personal cleanliness and community sanitation. Kasturba Bai ने उन्हें सिखाया, जो आश्रम के जो नियम थे वो उन्हें सिखाए, जो कि निजी स्वच्छता के थे एंड कम्युनिटी सैनिटेशन के थे, यानी कि सामाजिक या सामुदायिक स्वच्छता के नियम भी उन्हें सिखाए। हेल्थ कंडीशंस वर, वर मिजरेबल, वहां के लोगों की, अ, जो हेल्थ कंडीशन थी, स्वास्थ्य संबंधी स्थिति थी, वो बहुत ही दयनीय थी। Gandhi got a doctor to volunteer, Gandhi ji एक डॉक्टर को भी लाए वहां पर सेवा करने के लिए। His service for six month, और उन्होंने अपनी स्वेच्छा से वहां के लोगों की सेवा की बिना किसी पैसे के छह महीनों तक। थ्री मेडिसिन वर अवेलेबल, केवल तीन ही दवाइयां वहां उपलब्ध थी। पहला था कास्टर ऑयल, दूसरा है कुनैन, तीसरी है सल्फर ऑइंटमेंट। तो यहाँ पर तीन दवाइयां, अरंडी का तेल था, कुनैन था, सल्फर था, सल्फर का जो क्रीम या मलहम था वही था। Anybody who showed a coated tongue, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके जबान पर बहुत ज्यादा मैल जमा हुआ हो, उसे एक डोज, एक मात्रा दे दी जाती थी कस्टर ऑयल की, ताकि उसकी जबान, उसकी जीभ को साफ किया जा सके। एनीबडी विथ मलेरिया फीवर, किसी को भी मलेरिया की बीमारी होती थी तो उसे कुनैन और साथ में कस्टर ऑयल दिया जाता था। एनीबडी विथ स्किन इरप्शन, किसी के भी, अ, स्किन पे, चमड़ी पे फोड़े फुंसी हो गए, है ना, तो उसको received ointment plus castor oil, उसे ऑइंटमेंट और साथ में सल्फर के साथ में कस्टर ऑयल दिया जाता था। Gandhi noticed the filthy state of women's clothes. Gandhi ji ने देखा कि महिलाओं के जो कपड़े हैं उनकी स्थिति बहुत ही बेकार है, बहुत ही गंदी है। He asked Kasturbai to talk to them about it. उन्होंने कस्तूरबा बाई से कहा कि आप जाओ और ये जो महिलाएं जिस तरीके के कपड़े पहनती हैं गंदे संदे, इसके बारे में इनसे बात करो। One women took Kasturbai into her hut. एक औरत कस्तूरबाई को उनकी घर की झोंपड़ी में रह गई, ले गई, एंड सेड, और कहा, look there is no box or cupboard, देखो यहाँ पर कोई बक्सा या कोई अलमारी नहीं है। Here for clothes, यहाँ पर कपड़े रखने के लिए हमारे पास कोई भी जगह नहीं है। क्यों नहीं है? The sari I am wearing is the only one I have, क्योंकि जो साड़ी मैंने पहन रखी है यही एकमात्र साड़ी मेरे पास है, इसके अलावा मेरे पास साड़ी है ही नहीं, तो मैं क्या करूंगी? है, तो आप कह तो रहे हो सब साफ सुथरे कपड़े पहनो, मेरी भी इच्छा है साफ सुथरे कपड़े पहनने की, कपड़े है कहाँ, गरीबी इतनी है कि हमारे पास पहनने के लिए कपड़े है ही नहीं। During his long stay in Champaran, Gandhi kept a long distance watch on the ashram. लंबे समय तक चंपारण में रहने के बावजूद भी गांधी जी जो है वो इतनी दूरी से एक नजर बनाए रखते थे हमेशा आश्रम पर। ही सेंट रेगुलर इंस्ट्रक्शन, लगातार निर्देश भेजते रहते थे बाय मेल, पत्र के माध्यम से, आस्क्ड फॉर फाइनेंशियल अकाउंट, और मांगते रहते थे, पूछते रहते थे कि भाई आर्थिक लेखा जोखा क्या है बताओ मुझे। Once he wrote to the resident that it was the time to fill the old latrine trenches, कि जहां पर हम फ्रेश वगैरह होते हैं ना, तो पहले क्या होता था, गांधी जी के आश्रम में ऐसी व्यवस्था कर रखी थी कि गड्ढे खोद रखे थे, है ना। आपको अगर फ्रेश होना है तो उस गड्ढे में जाके ही आप फ्रेश होंगे, उस गड्ढे में ही आप अपना मलमूत्र त्याग करेंगे, ठीक है। तो गांधी जी वहां से पत्र लिखते थे कि भैया अब टाइम हो गया है कि हमें पुराने वाले जो गड्ढे हैं, लेटरिन के जो बड़े गड्ढे हैं, उन्हें भर देना चाहिए और नए गड्ढे खोद लेना चाहिए, नहीं तो पुराने वालों में से बदबू आने लग जाएगी। The old ones would begin to smell bad, यानी उनमें से गंदी स्मेल आएगी। The Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. Champaran की जो घटना थी वह गांधी जी के जीवन का एक टर्निंग पॉइंट था। व्हाट आई डिड, वो कहते हैं, एक्सप्लेन करते हुए कहते हैं, जो मैंने किया was a very ordinary thing, बहुत ही साधारण सामान्य चीज थी। I declare that British could not order me about in my own country, के अंग्रेज लोग जो है मुझे मेरे ही देश में आदेश नहीं दे सकते कि मुझे अपने देश में क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे रहना है, कैसे नहीं रहना है। But Champaran did not begin as an act of defiance, लेकिन चंपारण वो जगह नहीं थी जहां पर अवहेलना का कार्य शुरू हुआ था। It grew out of an attempt to alleviate the distress of large number of poor peasants, बल्कि यहां पर हमने प्रयास किया था कि भाई हम हटाएंगे या कम करेंगे जो तनाव, परेशानी या कष्ट है बड़ी तादाद में गरीब किसानों की। This was the typical Gandhi pattern, और यही गांधी जी का विशिष्ट पैटर्न था।
गांधी जी बड़ी चीजों पर कम ध्यान देते थे, छोटी-छोटी चीजों पर, रोजमर्रा की चीजों पर ज्यादा ध्यान देते थे, जिससे व्यक्ति के जीवन में तुरंत परिवर्तन महसूस उसे हो सके। This was the typical Gandhi pattern. His politics were intertwined with the practical day to day problems of the of millions. और उनकी जो राजनीति थी, उनकी राजनीतिक विचारधारा जो थी, वह गुथी हुई थी प्रैक्टिकल यानी व्यवहारिक डे टू डे प्रतिदिन काम आने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में, जो कि लाखों लोगों की थी। तो लाखों लोगों के जीवन को वो डे टू डे बेसिस पर प्रभावित करते थे। His was not a loyalty to abstractions, it was a loyalty to living human beings. ये वफादारी जो है ये काल्पनिक वस्तुओं के बारे में नहीं थी, काल्पनिक, अ, चीजों के बारे में नहीं थी। It was loyalty to living human being, यानी सजीव जीते जागते जो मनुष्य हैं उनके प्रति विफा-, वफादारी की बात थी। इन एवरीथिंग गांधी डिड, जो कुछ भी गांधी जी ने किया, मोर ओवर उससे भी ज्यादा, he tried to mould a new free Indian, उन्होंने एक नए स्वतंत्र भारतीय का निर्माण करने का प्रयास किया, who could stand on his own feet, जो अपने खुद के पैरों पर खड़ा हो सके, and thus make India free. और इसी तरीके से जब वह स्वयं स्वतंत्र होगा तभी वह भारत को भी स्वतंत्र करेगा। Early in the Champaran action, Champaran के शुरुआती समय में चार्ल्स फ्रीरर एंड्रयूज, जो कि एक अंग्रेजी शांति दूत था, पैसिफिस्ट था, who had become a devoted follower of Mahatma, जो कि महात्मा का एक समर्पित फॉलोअर बन गया था, अनुगामी बन गया था, came to bid Gandhi farewell, वह गांधी जी से विदा लेने के लिए आया, before going on a tour of duty to the Fiji Islands, क्योंकि उसे अपने कर्तव्य के कारण एक टूर पे जाना था, उसकी ड्यूटी थी लगी थी, फिजी आइलैंड उसे जाना था। Gandhi's lawyer friends thought it would be a good idea for Andrew to stay in Champaran. Gandhi ji के जितने भी लॉयर यानी वकील मित्र थे, उन्हें लगता था कि अच्छा होगा अगर एंड्रू हमारे साथ यहाँ चंपारण में ही रहे, एंड हेल्प देम, और उनकी मतलब हमारी मदद करे एंड्रू यहाँ रह के। एंड्रू वॉज विलिंग, और एंड्रू भी चाहता था कि मैं यहीं रुकूं और गांधी जी की सेवा करूं और यहाँ पर जो आंदोलन चल रहा है उसमें भारतीयों का साथ दूं, एक अंग्रेज होने के बावजूद भी। अगर गांधी जी अलाउ करते हैं तो, अगर गांधी जी सहमत हो जाएं तो भैया मैं तो यहाँ रुककर सेवा करने के लिए तैयार हूं। बट गांधी वॉज वेमेंटली अपोज, लेकिन पुरजोर, पूरा जोर लगा करके गांधी जी ने इस बात का विरोध किया। He said you think that in this unequal fight, ये जो गैर बराबरी की असमान लड़ाई है, तुम्हें ऐसा लगता है कि इस लड़ाई में it would be helpful if we have an Englishman on our side, तुम्हें लगता है कि बहुत ही मददगार साबित होगा अगर एक अंग्रेज हमारी तरफ से लड़े तो। This shows the weakness of your heart, और ये चीज तुम्हारे मन की, तुम्हारे दिल की कमजोरी को दर्शाता है कि तुम कितने कमजोर हो, खोखले हो।
The cause is just and you must rely upon yourself to win the battle. इस ये मुद्दा जो है बहुत ही न्याय संगत है कि तुम्हें अपने स्वयं पर विश्वास होना चाहिए अगर तुम्हें ये युद्ध जीतना है तो। You should not seek a prop, तुम्हें कोई सहारा या बैसाखी नहीं लेनी चाहिए, या सहारे या बैसाखी की तरह तुम्हें मिस्टर एंड्रयू को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, because he happen to be an Englishman. केवल इसलिए कि संयोग से, मात्र संयोग से एक अंग्रेज व्यक्ति है तो तुम इसके ऊपर पूरे निर्भर हो गए कि ये हमारे साथ रहेगा तो हम जीतेंगे। तुम्हारा खुद पर अपने आप पे कोई विश्वास नहीं है क्या? वो विचारधारा थी गांधी जी की। He had read our minds correctly, वह हमारे दिमाग को सही तरीके से पढ़ चुके थे। राजेंद्र प्रसाद कमेंट्स, राजेंद्र प्रसाद जो है वो टिप्पणी करते हैं, and we had no reply, और हमारे पास कोई जवाब नहीं था इस बात का। Gandhi in this way taught us a lesson of self reliance. इस तरीके से गांधी जी ने हमें आत्मनिर्भरता या स्वावलंबन का एक पाठ पढ़ाया। Self reliance, Indian independence and help to sharecroppers were all bound together. आत्मनिर्भरता, भारत की स्वतंत्रता और शेयर क्रॉपर्स की मदद करना, ये सारी की सारी चीजें साथ में जुड़ी हुई थी, ये अलग नहीं थी, ये सारी साथ में जुड़ी हुई थी। तो ये गांधी जी के जीवन का एक अध्याय है जिसके बारे में हम लोगों ने चर्चा की। आजकल व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर गांधी जी के बारे में बहुत सारी बातें चलती रहती है। आप अपनी विचारधारा का निर्माण कर सकते हैं, लेकिन पहले गांधी जी के बारे में पढ़िए, है ना। गांधी जी के बारे में पढ़िए, उनके बारे में जानिए, उनके बारे में समझने का प्रयास कीजिए, उसके बाद आप तय कर पाएंगे कि आपको किन चीज़ों पर विश्वास करना है और किन पर नहीं करना है। उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye. I will see you soon. Bye.